कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहमतरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर साथियों कुवैत से आ रही है वो public authority of man power के तरफ से आ रही है। तो public authority of man power के तरफ से कल के दिन ये बताया गया कि लगभग 733 कंप्लेन को दर्ज किया गया है डोमेस्टिक वर्कर के तरफ से, स्पॉन्सर के खिलाफ और ऑफिसेज के खिलाफ। तो एक दोस्तों डोमेस्टिक वर्कर के खिलाफ बहुत सारे कंप्लेन हमेशा से की जाती हैं, तो उसके तरफ से दोस्तों ये एक, एक तरह का रिकॉर्ड बताया गया है। बताया गया है कि 580 कंप्लेन ऐसे रिसीव किए गए थे जो कि department for of employ against office, यानी दोस्तों जो एम्प्लॉय जिस जिसने अप्लाई किया है वो Office के खिलाफ दोस्तों कंप्लेन किया गया था और कंपनी के खिलाफ कंप्लेन किया गया। लगभग 140 कंप्लेन ऐसे थे जो कि बिजनेस ऑनर को लेकर था। एक कंप्लेन ऐसे था जो कि फीमेल वर्कर अगेंस्ट Office, यानी एक महिला के द्वारा एक Office के Office के प्रति कंप्लेन किया गया था। और 12 कंप्लेन ऐसे थे जो कि Office अगेंस्ट वर्कर, यानी दोस्तों वर्कर के खिलाफ Office वालों ने कंप्लेन किया गया। ये भी दोस्तों इसमें लगभग इक्यानवे कंप्लेन ऐसे किए गए थे जो कि लेबर कंप्लेन था, जो कि जुडिशरी के पास भेजा गया, यानी उसे सॉर्ट आउट नहीं किया जा सका, जिसके बाद कोर्ट तक ये बात पहुंच गई। लगभग इक्यानवे केस, उनमें से 31 जो कंप्लेन है दोस्तों वो ऑब्सकॉन्डिंग फ्रॉम वर्क है और 15 ऐसे जो कि जो कि ट्रैवलर डॉक्यूमेंट को लेकर है। तो साथियों हमेशा इस तरह का कंप्लेन वहाँ पे किया ही जाता है। तो दोस्तों ये आंकड़ा एक तरह का निकाला निकाला गया है। और साथियों बताना चाहूँगा आपको कि वहाँ पे लगभग thousand of dinar benefits of worker and one lakh twenty seven thousand from recruitment office for the benefits of employ. तो साथियों ये पूरी ताज़ा अपडेट थी डोमेस्टिक वर्कर को लेकर, जो जो कंप्लेन किया गया था स्पॉन्सर के खिलाफ और Office के खिलाफ और वर्करों के खिलाफ और लेबर Office के खिलाफ। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो Daman enter operating stage to serve expert. साथियों हेल्थ इंश्योरेंस हॉस्पिटल कंपनी जिसे धमन कहा जाता है, उनके तरफ से दोस्तों ये बताया गया है कि 2035 तक साथियों बहुत सारे नियमों को वहाँ पे चेंज किया जाएगा। Public authority of man power और मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के तरफ से ये बताई गई हैं। बताया गया कि गया है कि दोस्तों कुवैत में जितने भी अब एक्सपर्ट वगैरह जो आएंगे, बहुत अलग दोस्तों वहाँ पे दिक्कतों के साथ अब वो लोग आएंगे, क्योंकि आप लोगों को मैं बता ही चुका हूँ कि कुवैत गवर्नमेंट ये चाह रही है कि जो भी वर्कर का नया वीज़ा यदि लेना वो चाहता है, यदि उनका वीज़ा एक्सपायर कर जो कर जाता है तो उन लोगों को एक टेस्ट देना पड़ेगा। टेस्ट यदि वो लोग पास करते हैं फिर वीज़ा इशू किया जाएगा, वरना इशू नहीं किया जाएगा। और जो भी नए वर्कर आते हैं, लगभग 20 कैटेगरियों को लेबर को बांटा गया है कि उन लोगों का दोबारा वहाँ पर टेस्ट लिया जाएगा जिस काम के लिए आप जाते हैं। यदि उस काम में आप वहाँ पे टेस्ट पास करते हो तो आपको रहने दिया जाएगा, नहीं पास करते हो तो आपको रहने नहीं दिया जाएगा। इस तरह का दोस्तों वहाँ पे नई नई नियम आने वाली हैं।
अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है इंडियन एम्बेसडर की तरफ से आ रही, जो कि कुवैत में सीबी जॉर्ज साहब है। साथियों आप लोगों को मैं बता दूं, अभी लगभग दो से दो से तीन दिन पहले इंडिया से नवल नवल दोस्तों जो शिप होता है, वो बड़ी बड़ी शिप जो लड़ाकू शिप होते हैं वो आया था, कुवैत होकर गुजर रहा था, जिसे I N S T R भी कहा गया है, I N S Sujata और इंडियन कोस्ट गार्ड शिप सराथी इसे कहा गया है, जो कि सुएक बंदरगाह पे आई थी पाँच अक्टूबर, छः अक्टूबर और सात अक्टूबर को। तो दोस्तों इसको लेकर वहाँ पे दोनों देशों के रिश्तों बिलेटरल रिलेशन का वहाँ पे बताया गया, यानी दोस्तों कुवैत और इंडिया के रिश्ते इससे काफ़ी और भी ज़्यादा बेहतर होंगे आगे फ्यूचर में भी और, और अभी भी बेहतर ही हैं। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों वो रियल एस्टेट को लेकर है। तो साथियों कुवैत में जो अभी रियल एस्टेट की जो वहाँ की स्थिति है वो काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा बुरी होती जा रही है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब से कोरोना वायरस कुवैत में आया है तब से लेकर अब तक कुवैत में रियल एस्टेट को लेकर काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। इसके पीछे बस रीज़न यही है कि कुवैत में लेबरों की काफ़ी ज़्यादा कमी हो रही है, खासतौर पे कंस्ट्रक्शन साइट वाले लेबर की, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इससे नुकसान हो रहा है। अगली खबर दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से आ रही है। फरवानिया डिपार्टमेंट की तरफ से तीन लोगों को वहाँ पर गिरफ्तार किया गया है फ्रॉड और स्कैमिंग के वजह से। तो साथियों सोशल मीडिया को लेकर थोड़ा वो स्कैम वगैरह करते थे, जिसकी वजह से तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया। तीनों के तीनों एक्सपर्ट हैं। तो साथ ही कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स। यदि कोई भी खबर में आपको ऐसा कोई डॉट लगता है, कोई गलत खबर में आपको बताता हूं, तो अरब टाइम्स के ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करके वहां से खबरों को पढ़ सकते हैं। वहां पे इंग्लिश में लिखी होती, मैं आपको हिंदी और उर्दू में बताने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।